सबजी बिलकुल रेडी हो चुकी है ये देखिए मैं आपको सर्ब करके दिखा रही हूँ तो कोई बोल सकता है कि ये तुरही की सबजी बनके रेडी हो गई है जो बहुत जादा स्वाधिश्ट है तो हेलो फ्रेंड्स आपका स्वागत है हमारे चैनल में अज मैं आपको कुछ हटके लेकिन बहुत अच्छी बनने वाली ये तुरही की सबजी बता रही हूँ तुरही की सबजी बैसे जादर किसी को पसंद रहती लेकिन आगर आप इस तरह से बनाएंगे तो बहुत पसंद आएगी ये देखिए मैंने तुरही ली है तुरही को मैंने पील आफ करके इस तरह से कट कर लिया जो पतले पीस थे उनके दो टुकड़े कर लिये और जो मौटी सी तुरही थी उनको बीच से कट करके इस तरह से कट कर लिया इसमें मैंने कस्मीरी लाल मिर्च एक चमच आधा चमच हल कर रहे हूं तो मैंने दो बड़े चमबच धनिये और आदा चमबच मुमफली रोश्टिट की हुए धनिया भी रोश्टिट की हुए इसलिए इसमें बहुत कम टाइम लगेगा तीन सावुत लाल मिर्च और आधा कटोरी ये डेसिकेटिड कोकोनट अगर आपके पास ये ना ह अगर हो चुका है लास्ट में मैं इसमें थोड़ा सा दाल चेनी का टोकड़ा एड कर रही हूं और अब मैं इन सभी को ग्रैंड कर लोगे गैस के फ्लेम तो मैं पहले से ओफ कर चुकी थी इसको थोड़ी देर इसी तरह से चड़ाती रहूंगी क्योंकि पैन भी गरम है और अब मैं सभी को ग्रैंड कर रही हूं इसका एक अच्छा खासा पाउडर बनाना है तो यह मसाला बहुत अच्छा बनके तयार होता है यह आप इस्टोर करके भी रख सकते हैं यह खराब नहीं होगा आपका आठ से दस दिन तक यह जैसा है वैसा ही रहेगा मैंने पैन रग सरसु का दो बड़ा चमज देल डाल दिया है यह सब्सक्राइब कोसिस करें सरसु के देल में ही भनाए यह मैंने चमज जीरे दाल दी है और आधा चमज सो अवाड़ बी डाल दी है इसमें और इसको जब इसका कलर अलका सा चेंज हो गया तो मैं इन ऊसमें यह बारी कट्या जब हल्का सा color change हो गया तो मैंने लेस्ट रत का पेश्ट चमच और ये एक चमच मैंने इसमें बेसें डाल दिया है बेसन से जो graveyard में काफी अच्छा texture आएगा तो इसी लिए बेसन मैंने यड्ड कर दिया है आदा चमच ये हल्दी का पाउडर और इसको भी मैं अच्छे से मिक इसमें जादा नहीं नालना है क्योंकि इसमें अलग से मसाला पड़ेगा तो इसलिए मैं इसमें एक ही चमच इसमें धनिया और मिर्च का पाउडर मैं डाल दिया थूड़ा सा पानी नाला और इसको बरावर से इसी तरह से चलाती रहूंगी जिससे जो मसाला है वो अच्छे स से तेल चोड़ने लगेगा तो मैं इसमें ग्रेट के होगे एक बड़ा मैंने टमाटर लिया तो वुडवीड डाल दिया है टमाटर को भी मैंने ग्रेट ही किया है इसको ग्राइंड नहीं किया है अब तोड़ी दिर इसको चलाने के बाद ही मैं आपको तुरही दिखा रही है क्योंकि मसाले ने अच्छा कासा तेल छोड़ दिया था इसको डालने के बाद मैं इसी तरह से अच्छे सी मसाले से इसको यानि की मसाले में ही चलाती रहूंगी यह देखिए, कलर से ही आपको पता चल गया होगा कि कितना अच्छा कलर इसका आया है, थोड़े देर इसी तरह से चलाने के बाद, जब तक इसका अच्छे से जो पानी है, वो निकल जाएगा, और अब इसमें टेस्ट के अकोडिंग नमक एड़ कर रही हूँ, तो आप देख जो मसाले का पाउडर बना के त्यार किया था, यह देखिए, वो रेड़ी हो चुका है, तो इसी तरह से ही आपको पाउडर बना के रेड़ी करना है, अब मैं यह पाउडर जो है, यानि कि मसाले का पाउडर बोमेस में तीन से चार चमज डाल दूँगी, तो यह देखिए, अच्छे खुश्बू आ रही है यकीन मानिए पूरा किचिन मेहक चुका है और जो ये मसाले को पाउडर पचा हुआ इसको आप किसी कंटेनर में स्टोर करके रख सकती है ये आठ से 10 दिन तक खराब नहीं होगा और आप किसी भी सबजी में इसको एड़ कर सकती है तो ये दे और इसको तोड़ी तेर तक ही अच्छे से बॉइल होने दूगी आपको ये नहीं करना है कि जो तो रही है वो काफी सौप्ट हो जाए इनको हलका साही यानि कि 80 परसेंट ही आपको इनको पकाना है अब ये गरम मसाला एड़ कर दिया है यकीन मानिए ऐसी तोरे की सब्डी एक पहले खाई ही नहीं होगी बहुत अच्छी बनिके तयार होगी अब मैं सभी को अच्छे से मिक्स कर रही हूँ और इसको वाइल होने दूगी तो आपको कलर देखके ही अच्छा लग रहा होगा मैंने जो गैस रिले में इल्कुत सिमपर ही की है जिससे ये अच्छे से आराम से बाइब हो लाश्ट में एक चम्मची नीवू का रस डाल रही हूँ इससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा अगर आप डालना चाहें तो नीवू का रस इसमें जरूर एड़ करें और ये सबजी तयारी होने वाली है मैं इसको अच्छे से मिक्स कर दूँगी और ला और सबजी एक से दो मिर्ट में ही रेडी हो जाएगी तो ये देखिए सबजी विल्कुल रेडी हो चुकी है और जो तोरही है वो भी बहुत ज्यादा सॉफ्ट नहीं हुई है तभी ये बहुत अच्छी लगेंगी तो मैं आपको सर्व करके दिखा रही हूँ ये देखिए देखर ही आपको लग रहा होगा कि कितनी अच्छी बनके तयार हुई है ये मैंने 500 ग्राम तोरही बनाए है आप जितना चाहें उतना ही बना सकते हैं अगर आप इस तरह से बनाएंगे तो कितनी भी बना ले सारी तोरही सबजी आपकी खतम ही हो जाएगी ये देखिए कितन तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेयर करना तो बनता ही है पूरा वीडियो देखने के लिए थैंक यू